हेलो बच्चों, कैसे आप सब लोग। इस वीडियो में बात करने वाले हैं C S double T students के लिए जो नवंबर 21 एग्जाम में अपीयर होने वाले हैं। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि किस तरीके से आपको नवंबर 21 एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करनी चाहिए, स्टेप बाय स्टेप कौन से सब्जेक्ट आपको पहले करने चाहिए, किस सब्जेक्ट पे ज़्यादा फोकस देना चाहिए, कौन सा सब्जेक्ट ज़्यादा स्कोरिंग है और कौन सा सब्जेक्ट ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग है और उसके चैप्टर किस वाइज किस तरीके से आपको प्रिपेयर करने हैं। तो चलिए सबसे पहले हम बात करते हैं हमारा जो सी एस डब्ल्यू टी का, जैसे कि आपको पता है पूरा का पूरा जो सिलेबस है आपके चार सब्जेक्ट हैं। सबसे पहला जो पेपर है हमारा बिजनेस कम्युनिकेशन का है। Business communication paper number one है। पेपर नंबर टू हमारा legal aptitude and logical reasoning का है। पेपर नंबर थ्री हमारा जो है Economic and Business Environment का है। और पेपर नंबर फोर ये हमारा है Current Affairs, Presentation and Communication Skills, right. अब इतना तो आपको पता ही है, हमारे चारों सब्जेक्ट 50-50 मार्क्स के हैं, राइट, और हमारे को कुल मिला के टोटल सौ नंबर लेने हैं। अब सबसे पहले बच्चों मैं आपको कहना चाहूंगा, आप सबसे पहले अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं, चाहे आप हमारे जो वीडियो रिकॉर्डेड लेक्चर क्लासेस के स्टूडेंट्स हैं, राइट, उन सभी के लिए मैं आपको सबसे पहले ये बोलना चाहूँगा कि आप लोग एक टाइम पे एक टाइम पे दो सब्जेक्ट्स करिए, दो सब्जेक्ट करिए। उसकी तरीका क्या है, स्ट्रेटेजी क्या है। Number one paper one, number two paper three economic and business environment. Reason क्या है, आपका जो पेपर वन है बिजनेस कम्युनिकेशन बहुत आसान है और बहुत लेस टाइम कंज्यूमिंग है, बहुत ही लिमिटेड समय में, बहुत ही लिमिटेड समय में आपका ये सिलेबस पूरा हो जाएगा, राइट। और उससे बड़ी बात, आपका जो पेपर नंबर वन है, जैसे कि आपको पता है पहले करंट अफेयर के साथ वाइवा का एग्जाम होता था, अब वाइवा नवंबर ट्वेंटी वन एग्जाम तक के लिए कैंसिल हो चुका है, राइट। इस ईयर के 2020 ईयर्स के जितने भी एग्जाम हुए, चाहे वो जनवरी है, चाहे वो मई है, चाहे वो जुलाई है, चाहे वो अब नवंबर के एग्जाम है, सभी एग्जाम में वाइवा का एग्जाम जो है वो कैंसिल हो चुका है, बीच में से वाइवा सिलेबस में से निकल चुका है। अब उसकी जगह पे क्या है, प्रेजेंटेशन एंड कम्युनिकेशन स्किल, उसके चैप्टर जो बिजनेस कम्युनिकेशन के सिलेबस है उसी में से ही लिए गए हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब क्या है, आपका जो बिजनेस कम्युनिकेशन है पेपर नंबर वन सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है। अब इसमें बहुत लिमिटेड सा सिलेबस है, बहुत लिमिटेड सा सिलेबस है, टर्मिनोलॉजी चैप्टर है, कॉन्सेप्ट्स ऑफ बिजनेस कम्युनिकेशन है, लिसनिंग स्किल्स है, right, business correspondence, e correspondence और एमआईएस। उसके अलावा आपका इंग्लिश ग्रामर, वोकेबलरी वगैरह का पोर्शन है, राइट। वो आप सबसे बाद में करिएगा, क्योंकि वो आप अगर आप सीबीएसई बोर्ड से प्लस टू कर रखी है आप लोगों ने, तो बड़े आराम से आपको वो चीज़ बिना पढ़े भी अगर आप चले जाओगे टेंथ और क्लास ट्वेल्व की आपको मैक्सिमम इंग्लिश आपको वहाँ पर देखने को मिलेगी, राइट। तो कहने का मतलब क्या है, पेपर वन, पेपर वन में आपको कम से कम डेली के एक से डेढ़ घंटा आपको कम से कम देना है। और साथ में साथ में paper number three business economics and business environment, right. इसमें आपको कुछ पोर्शन जैसे कि डिमांड सप्लाई है, फॉर्म्स ऑफ मार्केट है, नेशनल इनकम है, ये आप पहले पढ़ चुके हो, ये चीजें आप पहले पढ़ चुके हो। उसके बाद आपका शेयर कैपिटल है, राइट, टाइप्स ऑफ बैंक्स के बारे में थोड़ा सा आपने पढ़ रखा है। तो कहने का मतलब क्या है, कम से कम आप डेली के इसके साथ दो घंटे आप इकोनॉमिक्स को दोगे, एक से डेढ़ घंटा मिनिमम बिजनेस बिजनेस कम्युनिकेशन को देना है, और पेपर थ्री जो है उसको कम से कम दो घंटे देने हैं। तो इतना आपको अगर आप ये इस, इस तरीके से इस स्पीड से चलते हैं तो हार्डली आपका एक से सवा महीने में ये दोनों सब्जेक्ट हो जाएंगे, राइट। एक से सवा महीने में आपके, मतलब तीस से मैक्सिमम कह सकते हो चालीस दिन में आपके ये दोनों सिलेबस हो जाएंगे। अभी हम बात कर रहे हैं थर्टीन्थ ऑफ अगस्त को, आपके आप मान के चलिए आपके टेंथ ऑफ सितंबर तक, टेंथ ऑफ सितंबर तक ये आपके दो सब्जेक्ट हो जाएंगे, राइट। अब उसके बाद जब ये दोनों सब्जेक्ट आपके हो जाते हैं, अगर जो बच्चे सेल्फ स्टडी कर रहे हैं वो हमारे KCC tutorial की ऐप से, KCC tutorials की ऐप से बिल्कुल आप फ्री ई बुक डाउनलोड कर सकते हैं या वहीं पर देख सकते हैं, डाउनलोड की सॉरी ऑप्शन नहीं होगी। प्लस एमसीक्यू टेस्ट दे सकते हैं आप, एमसीक्यू टेस्ट दे सकते हैं, राइट। अगर आप अगर आप क्लासेस, कुछ लेक्चर्स, डेमो लेक्चर्स दिए गए दिए गए हैं उसी ऐप में कुछ टॉपिक्स के ऊपर, अगर आप पूरी क्लासेस बाय करना चाहते हैं तो नीचे स्क्रीन पर आपको एक नंबर दिखाई दे रहा होगा, उस पर आप व्हाट्सएप करके पूछ सकते हैं, या फिर डिस्क्रिप्शन में डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दिया होगा क्लासेस बाय करने का, वहां से आप डायरेक्टली बाय कर सकते हैं। और जो कंप्लीट पैकेज जो होगा उसमें इसके अलावा जो आपको फ्री पैनल में आपको दिखाई देंगे, उसके अलावा बहुत सारे और आपको नंबर ऑफ टेस्ट सीरीज मिलने वाली है, और लास्ट में आपको रिवीजन लेक्चर्स भी करवाए जाते हैं, राइट। और one to one, one to one बच्चों को गाइड भी किया जाता है। अब देखिए टेंथ सितंबर तक अगर आपके ये सब्जेक्ट्स हो जाते हैं तो उसके बाद देन आप।
सेकंड नंबर पे, सेकंड नंबर पे आप शुरू करिए लॉजिकल रीजनिंग। लॉजिकल रीजनिंग आपको पता है पेपर नंबर टू बी है। सेकंड पेपर में दो पार्ट है, legal aptitude and logical reasoning. अब उसके साथ मैं आपको बोलूंगा आप तीसरे नंबर पे साथ में स्टार्ट कीजिए आप करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स का सिलेबस बहुत लिमिटेड सा है, करंट अफेयर्स का सिलेबस बहुत ज़्यादा लिमिटेड सा है, राइट। इसलिए इसको करने के लिए आप कम से कम जो आईसीएसआई का मटेरियल है, स्टडी मैट है, ठीक है, प्लस, प्लस इनकी ई बुलेटिन्स जो हैं वो आप फॉलो कीजिए, प्लस मॉक टेस्ट सीरीज जो आईसीएसआई की वेबसाइट पे आपको मिल जाएगी, ठीक है। ये सब कुछ आपको वहां से करना है। और इतना मैं कह सकता हूँ हार्डली हार्डली दो से तीन हफ्ते में, दो से तीन हफ्ते में, मतलब आप कह सकते हो थर्टीएथ सितंबर तक, थर्टीएथ सितंबर 2021 तक आपका ये सिलेबस हो जाना चाहिए बड़े ही आराम से। और कम से कम आप दो घंटे की इसकी एवरेज लगा के चलिए और दो घंटे इसकी एवरेज लगा के चलिए, तो बड़े आराम से आपका थर्टीएथ सितंबर तक, हार्डली पाँच अक्टूबर तक आपका मैक्स टू मैक्स हो जाना चाहिए। उसके बाद अगर मैं बात करूं नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारा क्या बचा कुल मिला के लीगल एप्टीट्यूड, ठीक है जी। लीगल एप्टीट्यूड आपका बचा। अब लीगल एप्टीट्यूड के साथ अब कॉन्टिन्यूसली देखिए ना, आपके पास अक्टूबर का महीना बच गया, प्लस नवंबर के दस दिन बच गए, सवा महीना आपके पास बच गया। अब सवा महीना तसल्ली से लीगल एप्टीट्यूड करिए, प्लस, प्लस रिवीजन करते रहिए सारे सिलेबस को। अब मैंने लीगल एप्टीट्यूड सबसे लास्ट में करने का सजेशन क्यों दिया, क्योंकि लीगल एप्टीट्यूड का सिलेबस बच्चों सबसे ज़्यादा है, राइट। तो अब देखिए मार्क्स तो उतने ही आने हैं, तीन सौ, अ, वन फिफ्टी मार्क्स के तीन सब्जेक्ट हैं, प्लस ट्वेंटी मार्क्स की लॉजिकल रीजनिंग है, थर्टी मार्क्स का सिर्फ लीगल एप्टीट्यूड है, ठीक है। तो उसके लिए आप वन सेवेंटी मार्क्स को थोड़ी ना लूज रख, रख, रख सकते हो। तो इसलिए लीगल एप्टीट्यूड, लीगल एप्टीट्यूड आपका चलते रहने दीजिएगा एक महीना सवा महीना एंड तक आराम से तसल्ली से करते रहिए, रिवाइज करते रहिए। प्लस बाकी सब्जेक्ट्स के जो आपका पेपर वन है, पेपर टू भी है, पेपर थ्री है, प्लस फोर है, इन सब की रेगुलर रिवीजन करते रहिए। तो बड़े ही मज़े से, बड़े ही शानदार तरीके से आपका सिलेबस हो जाएगा।
राइट। तो अगर आप ये स्ट्रेटजी फॉलो करते हैं, इस तरीके से फॉलो करते हैं, तो मैं आपको डेफिनेटली श्योर होकर कह सकता हूँ कि आपका जो रिवीजन है बहुत ही समय पर, सही समय पर और बड़े ही आसानी से, बड़े ही अच्छे तरीके से आपका सिलेबस कंप्लीट हो जाएगा, राइट। अब बाकी रही चैप्टर्स की बात। अब देखिए चैप्टर्स, अगर आप पेपर वन की बात करिएगा, सबसे important business communication concept, business communication, listening skills सबसे इंपॉर्टेंट ये होते हैं। इसमें से बहुत पोर्शन कवर होता है। नंबर पेपर नंबर थ्री की अगर बात करें इकोनॉमिक एंड बिजनेस एनवायरनमेंट की, आपका डिमांड एंड सप्लाई में बहुत पेपर कवर होता है, फॉर्म्स ऑफ मार्केट में भी होता है, नेशनल इनकम में बहुत कवर होता है, बहुत ज़्यादा कवर होता है, इंडियन यूनियन बजट में बहुत ज़्यादा कवर होता है, राइट। अब देखिए सबसे बड़ी बात है, यहाँ पर नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, नेगेटिव मार्किंग तो है नहीं, इसलिए बेफिक्र होकर तसल्ली से प्रिपरेशन करिए और, और देखिए कि कितनी जल्दी आप, अगर आप हमारी टेस्ट सीरीज में जाएंगे, अगर आप हमारे KCC tutorial के पैनल पे ऐप में जाएंगे, तो वहाँ पर जो टेस्ट हमने दिए गए हैं वो टाइम बाउंडेशन के अकॉर्डिंग दिए गए हैं, टाइम बाउंडेशन के अकॉर्डिंग दिए गए हैं, राइट। इसलिए वहाँ पर आपको अपनी स्पीड का भी पता लगेगा, राइट। जो बच्चे डाउनलोड डाउनलोड करना चाहते हैं, इंस्टॉल करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, या फिर आप प्ले स्टोर में जाइए, प्ले स्टोर में जाइए और सर्च करिए KCC tutorial. और जो बच्चे आईफोन यूज़र हैं, आईओएस यूज़र हैं, वो क्या है, वो भी अपने आईओएस अपना एप्पल स्टोर में जाके फाइंड करिए KCC tutorial, राइट, या फिर डिस्क्रिप्शन में लिंक उसका दिया गया है, आपको इंस्टॉल कर सकते हैं वहाँ से। ठीक है बच्चों, तो अगर आपको वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ, और Channel को Subscribe करना और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा, क्योंकि आप अच्छे से देखते हैं वीडियो, पसंद भी करते हैं, लाइक भी करते हैं, बच्चों Subscribe करना भूल जाते हैं। तो Subscribe जरूर करिएगा, बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा। Thank you बच्चों।